सुंदर चेहरा हर कोई पाना चाहता है, लेकिन जब चेहरे पर दाग धब्बे हो जाते हैं, झाइयाँ हो जाती हैं तो सारी सुंदरता जो है छुप जाती है। तो चेहरे पर दाग धब्बे झाइयों से बचने के लिए क्या उपाय करे जा सकते हैं, क्यों ये होते हैं, क्या सावधानियाँ रख सकते हैं, ये सारी जानकारियाँ लेने के लिए हमारा आज का वीडियो अंत तक ज़रूर देखें। हम और भी हेल्थ और आयुर्वेद संबंधी वीडियोस बनाते हैं। अगर आप अपने स्वास्थ्य को लेकर जागरूक हैं और सही जानकारियाँ चाहते हैं तो कृपया हमारे चैनल को नीचे दिए सब्सक्राइब बटन और साथ लगी बेल आइकन को प्रेस करके हमारे आने वाले वीडियोस के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। झाइयों की समस्या अक्सर देखी जाती है, शरीर के अंदर जब मेलेनिन पिगमेंट बढ़ जाता है उस समय होती है। मेलेनिन पिगमेंट होता है जो कि झाइयों के लिए रिस्पॉन्सिबल होता है। सूरज की किरणों के के अंदर जब ज़्यादा समय तक रहा जाता है तो ये मेलेनिन का सिक्रीशन होता है, बढ़ जाता है, जिस कारण झाइयों की दिक्कत आती है। यह दूसरा कारण है, गर्भावस्था में भी देखा जाता है चेहरे पर झाइयाँ आ जाती हैं। आयुर्वेद की अगर बात करते हैं तो शरीर में जब वात और पित्त दोष बढ़ जाते हैं तो झाइयों की समस्या आती है। तो ऐसे कारण जिनके कारण कि शरीर में वात और पित्त दोष बढ़ते हैं उससे झाइयों की समस्या आती है। ज़्यादा चिंता करने से, ज़्यादा टेंशन लेने से, ज़्यादा तनाव लेने से भी देखा जाता है यह दिक्कत आती है। अक्सर देखा जाता है महिलाओं के अंदर यह झाइयों की समस्या पुरुषों के कंपैरिजन में ज़्यादा होती है। ज़्यादा तला हुआ है, ज़्यादा स्पाइसी खाना खाने से भी देखा जाता है, क्योंकि शरीर में पित्त बढ़ता है उस समय दिक्कत आती है। ज़्यादा चाय कॉफ़ी का इस्तेमाल, ज़्यादा गर्म चीज़ों का इस्तेमाल करने से भी देखा जाता है झाइयों की समस्या आनी शुरू हो जाती है। महिलाओं में देखा जाता है जब मासिक धर्म बंद हो जाता है पैंतालीस पचास साल की उम्र में, तो भी बढ़ती उम्र के साथ झाइयों की समस्या आने लगती है। चेहरे पे कालापन आने लगता है। यह शरीर में हार्मोनल चेंजेस होते हैं जिसके कारण की झाइयों की समस्या आती है। जब पिंपल्स पड़ जाते हैं, दाग हो जाते हैं, फुंसी हो जाती है तो कई बार उनका निशान रह जाता है, या कोई चीज़ जहरीली चीज़ काट लेती है तो उसका भी निशान जब चेहरे पर रह जाता है वह भी झाई का रूप ले लेता है। अगर दिनचर्या ठीक नहीं है, ज़्यादा देर तक रात को जागा जाता है, आप दिन में ज़्यादा सोते हैं तो हमारा दिनचर्या, हमारा हार्मोनल सिस्टम इम्बैलेंस हो जाता है, उस कारण भी देखा जाता है चेहरे पर झाइयाँ आनी शुरू हो जाती हैं। तो चेहरे पर झाइयों की समस्या बहुत कॉमन है, इससे बचने के लिए क्या घरेलू उपाय किए जा सकते हैं? झाइयों को दूर करने के लिए मसूर की दाल हर रसोई में उपलब्ध है, बहुत ही अच्छी होती है।
इसके लिए रात को आप मसूर की दाल को पानी में भिगो दें। भिगो के सुबह तक वो गल जाती है, उसकी आप पिट्ठी बना लें। फिर उसके अंदर आप खीरे का रस, टमाटर का रस और थोड़ा सा दही मिला के पेस्ट नुमा बन जाएगा और उसको अगर लेप लगाया जाता है, हफ्ते में तीन बार यह लेप लगाया जाता है। जब थोड़ा सूख जाए उसको आप साफ पानी से धो लें। इससे देखा जाता है जो डार्क सर्कल्स हो गए हैं, जो झाइयाँ पड़ गई हैं, नियमित प्रयोग से वो दूर हो जाती हैं। बड़ का पेड़ आसपास खूब लगा मिल जाता है। बड़ के पेड़ के अंकुर को दूध के साथ मिलाकर पेस्टनुमा बनाकर अगर झाइयों पर लगाया जाता है, उससे भी देखा जाता है झाइयों की समस्या दूर होती है। अर्जुन की छाल को गाय के दूध और शहद के साथ मिलाकर पाउडर नुमा यह पेस्ट बन जाता है। इसको अगर चेहरे पर हफ्ते में तीन बार लगाया जाता है, उससे देखा जाता है जो डार्क pigmentation होती है, झाइयाँ होती हैं, वो दूर हो जाते हैं। हल्दी का पाउडर, एलोवेरा का रस, नीम के पत्ते का पेस्ट नुमा रस और सफ़ेद चंदन, चारों को बराबर बराबर मात्रा में मिला लें। सफ़ेद चंदन आपको पंसारी के यहाँ से पाउडर मिल जाएगा। इसको अगर लगाया जाता है ये पेस्ट भी, तो उससे देखा जाता है काफ़ी फ़ायदा होता है। आप इनमें से किसी भी एक उपाय का जो आपकी स्किन के हिसाब से आपको सूट करता है वो आप इस्तेमाल कर सकते हैं। एरंड का तेल भी दाग धब्बे झाइयों को दूर करने के लिए काफ़ी फ़ायदेमंद है। एरंड के तेल को रात को सोते समय साफ रुई से अगर स्किन को क्लीन करके अगर लगाया जाता है तो उससे देखा जाता है झाइयों की समस्या नियमित दो तीन महीने के प्रयोग से काफ़ी ठीक हो जाती है। मसूर की दाल को आप रात को पानी में भिगो दें, उसमें थोड़ा सेब का रस, हल्दी का पाउडर और दही ये मिला के पेस्ट नुमा बना लें। इसको आप चेहरे पर लगाएं। हफ्ते में तीन बार आप इसका इस्तेमाल कर सकते हैं। उसके बाद आप इसको धो दें। इससे देखा जाता है चेहरे पे निखार भी आता है, झाइयों की समस्या भी दूर होती है। इसके अलावा कारण को दूर करना भी ज़रूरी है। अगर आपकी अनियमित दिनचर्या है, आप रात को देर तक जागते हैं, दिन में काफ़ी सोते हैं, तो कारण आप ढूंढने की कोशिश करें कि किस कारण से हो रही है। ज़्यादा धूप में काम करने से हो रही है, प्रेगनेंसी से हो रही है, तो उस हिसाब से, या खून की कमी के कारण झाइयाँ आ रही हैं, उसके हिसाब से अगर चिकित्सा की जाएगी तो ज़्यादा लाभ होता है। बाकी ये बताई हुई रेमेडीज सभी प्रकार की झाइयों को, सभी प्रकार की pigmentation को दूर करने का काम करती हैं। इसके अलावा झाइयों के अंदर ब्लड प्योरीफायर का भी काफ़ी अच्छा रोल होता है। घर पर ही आप पंसारी से लाकर इसको तैयार कर सकते हैं। इसके लिए आपको वंशलोचन 50 ग्राम, 50 ग्राम सूखे आंवले का पाउडर लेना है, 50 ग्राम मंजिष्ठा का पाउडर लेना है। तीनों को बराबर मात्रा में लेके पीस लें, फिर इनको एक डब्बे में बंद करके रख लें। सुबह शाम एक एक चम्मच इसका अगर नवाए पानी के साथ, गुनगुने पानी के साथ लिया जाता है। उससे देखा जाता है खून भी साफ होता है और साथ में जो झाइयाँ हैं इसकी समस्या भी दूर होती है। इसके अलावा हमें कुछ सावधानियाँ भी रखनी है। ज़्यादा धूप में जाने से बचना है। जिन लोगों को झाइयों की समस्या है डायरेक्ट धूप में ना जाएं। जब भी धूप में जाना पड़े अपने चेहरे को थोड़ा कवर करके जाएं, चुन्नी या टोपी वगैरह कैप का इस्तेमाल करके जाएं ताकि डायरेक्ट सनलाइट से बचा जा सके। ज़्यादा केमिकल्स के प्रयोग से बचें, क्योंकि ज़्यादा केमिकल्स एक बार तो स्किन को साफ़ कर देते हैं लेकिन वो दोबारा आ जाती हैं, इसलिए ज़्यादा केमिकल्स का, ज़्यादा क्रीम्स का इस्तेमाल ना करें। खूब पानी पिएं। पानी जो होता है स्किन के लिए बहुत अच्छा रहता है, मॉइस्चर को मेंटेन करता है। कोई भी आप दवा ले रहे हैं उसके इफ़ेक्ट को ये बढ़ा देता है। अगर कब्ज रहती है तो कब्ज को दूर करने के उपाय रखें। ज़्यादा फाइबर का, ज़्यादा सलाद का इस्तेमाल करें, हरी पत्तेदार सब्जियों का ज़्यादा इस्तेमाल करें, क्योंकि पेट से सभी बीमारियां शुरू होती हैं। अगर पेट ठीक रहता है, कब्ज़ दूर रहती है तो अपने आप झाइयों की समस्या भी दूर होगी। शरीर में खून की कमी ना हो इसलिए अनार, मौसमी सब्जियां, फल सब्जियां, चुकंदर, गाजर, इनका खूब इस्तेमाल करें। गुड़ का इस्तेमाल करें, चने का इस्तेमाल करें ताकि स्किन हेल्दी रहे, खून की कमी ना हो। ज़्यादा गर्म चीज़ें, चाय, कॉफ़ी के इस्तेमाल से बचें और भी शरीर में जो पित्त को बढ़ाने वाली चीज़ें हैं उनका इस्तेमाल ना करें। धनिया और पुदीने की जो चटनी होती है वो झाइयों झुर्रियों के को दूर करने में काफ़ी सहायक है। खाने के अंदर आप धनिया पुदीने की चटनी का इस्तेमाल करते हैं, उससे देखा जाता है झाइयाँ और झाइयाँ और स्किन की बाकी प्रॉब्लम्स को दूर करने में काफ़ी सहायक हैं। भीगे हुए मेवे हैं, बादाम हैं, वो भी इसके लिए नट्स का प्रयोग करना काफ़ी फ़ायदेमंद रहता है। तो रात को पानी में भिगो दें, सुबह खाली पेट बादाम की आठ दस गिरी है वो आप अगर लेते हैं, चबाकर खाते हैं, उससे भी देखा जाता है स्किन हेल्दी रहती है, झाइयों की समस्या दूर होती है। उम्मीद है हमारी आज की यह स्वास्थ्य संबंधी चर्चा आपको ज़रूर पसंद आई होगी। इसको लेकर अगर आपके मन में कोई शंकाएं हैं, आपके जो विचार हैं, हमारे साथ कमेंट सेक्शन में आप ज़रूर साझा करें ताकि हम उस हिसाब से और इम्प्रूवमेंट्स कर पाएँ और आपकी समस्याओं का समाधान कर पाएँ। इस वीडियो को भी आप ज़्यादा से ज़्यादा लाइक और शेयर करें ताकि सब तक ये इन्फॉर्मेशन पहुंच पाए। अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसी प्रकार की और भी हेल्थ और आयुर्वेद संबंधी टिप्स के लिए ज़रूर सब्सक्राइब कर लें। आयुर्वेद अपनाएं, स्वस्थ रहें। फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए हेल्थ टॉपिक के साथ। धन्यवाद।